जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग luharuka media कंपनी के बारे में बात करेंगे। फाइनली कई दिनों की गिरावट के बाद आज इस कंपनी में एक शानदार तेजी देखने को मिली है। अब सवाल यह है कि तेजी कहां तक देखने को मिल सकती है, कब तक यह तेजी बनी रह सकती है, जो लोग इस कंपनी के share बाई किए हैं उन्हें कब तक ठहरना चाहिए, नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है। तो इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का एक फंडामेंटल analysis करेंगे और analysis के थ्रू इन्हीं सब सवालों का जवाब आसान भाषा में ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक, वीडियो बहुत आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और काम की होने वाली है, पूरा देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, Luharuka media and infra limited इस कंपनी का पूरा नाम है। अब इस कंपनी के नाम में media लगा हुआ है, लेकिन यह media सेक्टर की कंपनी नहीं है और ना ही media से जुड़ी हुई कारोबार करती है। यह एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जिसको शॉर्टकट में एनबीएफसी कहते हैं। एनबीएफसी वो कंपनियां होती हैं जो बैंक की तरह ही काम करती हैं, लेकिन वो बैंक नहीं होती। तो आप समझ गए कि यह कंपनी बिजनेस सेक्टर से बिलोंग करती है। यह कंपनी एक अक्टूबर दो हज़ार छः ईस्वी को स्टैब्लिश हुई थी और बीएसई पर इसका लिस्टिंग हुआ था एक अक्टूबर दो हज़ार छः को। जिस समय यह कंपनी बीएसई पर लिस्टेड हुई उस समय इसका एक share का price था एक रुपया पचहत्तर पैसा और जब आप देखेंगे तो 2009 से 12 के बीच में कंपनी ने एक सौ बीस रुपये का अपना ऑल टाइम हाई लगाया था। लेकिन कंपनी के ऊपर धीरे धीरे लॉसेज बढ़ते हैं, कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत अधिक हो गया। उसके बाद कंपनी धीरे धीरे घाटे में चली गई और एक पेनी स्टॉक बनकर रह गई। अब आप देखेंगे तो पिछले साल से यानी कि 2021 में इस कंपनी में थोड़ी बहुत तेजी आई। कंपनी का share price 45 पैसा से उठना शुरू हुआ और जब एक रुपये के आसपास आया तो एक रुपये के बाद इस कंपनी का share price काफ़ी तेज़ी से बढ़ा। एक रुपये से बढ़ने के बाद आ गया चार रुपये संतानवे पैसा तक, लगभग लगभग पाँच रुपये के आसपास तक एक साल में। अब समझिए, कल जब मार्केट बंद हुआ उस समय इस कंपनी के एक share का price था पाँच रुपये इक्कीस पैसा और आज जब मार्केट ओपन हुआ तो इस कंपनी का share price पाँच रुपये सैंतालीस पैसा अर्थात करीब करीब पाँच परसेंट की तेजी के साथ ऊपर हुआ और लगभग पूरे दिन पाँच रुपये सैंतालीस पैसा के आसपास इस कंपनी का share price बना रहा। अब सवाल ये है कि ये तेजी कहाँ तक देखने को बन सकती है, कितने लंबे समय तक यह तेजी रह सकती है ताकि हमें मुनाफा हो। तो इसी का जवाब हम लोग इस वीडियो में ढूंढने की कोशिश करेंगे। फिलहाल ये समझिए कि पाँच रुपये सैंतालीस पैसा जो आज इस मार्केट खुलने के साथ इस कंपनी का share price हुआ है, यह इसका नया हाई बन चुका है बावन वीक का। पहले चार रुपये संतानवे पैसा था, तो यह एक नया हाई बन चुका है। तो अब इस बात की तो चिंता नहीं है कि ऊपर कहाँ तक जा सकता है, क्योंकि नया हाई बन चुका है तो ऊपर अब कहीं कहीं तक भी जा सकता है, नीचे कहाँ तक आ सकता है इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। मार्केट कैप देखिए, मार्केट कैप कंपनी का हो गया उनचास करोड़। अब कुछ फंडामेंटल analysis करते हैं, उसके थ्रू पता लगाने की कोशिश करते हैं फ्यूचर में कंपनी कितना सस्टेनेबल है। समझिए, जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं अभी हाल में, करीब करीब दो सप्ताह पहले आए हैं, उसमें जो कंपनी ने नतीजे दिखाए हैं वो पिछले सात आठ क्वार्टर के बाद आए हैं, अर्थात तगड़ा मुनाफा हुआ है कंपनी को इस क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में। आप समझिए, कंपनी का रेवेन्यू चौंतीस लाख से बढ़कर इकतालीस लाख हो गया है। ये पॉइंट थ्री फोर लिखा हुआ है, इसका मतलब लाख में है। और अगर पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, तो ये सोलह लाख से बढ़कर इक्कीस लाख हो गया है। सिर्फ तीन माह में इक्कीस लाख का प्रॉफिट पिछले सात आठ क्वार्टर में आया ही नहीं है।
तो इसका मतलब यह है कि कंपनी के जब आंकड़े दमदार आए हैं तो कंपनी ग्रोथ कर रही है, कंपनी कामकाज अच्छा कर रही है, कंपनी का मैनेजमेंट बेहतर हो रहा है। इसके अलावा देखें तो रिजर्व है कंपनी के पास चार करोड़ पचास लाख रुपया, सिर्फ रिजर्व है साढ़े चार करोड़, और कर्जा कर्जा सिर्फ पच्चीस लाख है नाम मात्र का। देखिए कर्जा का होना बुरी बात नहीं है, कंपनियां व्यापार करते तो थोड़ा बहुत कर्जा उनके ऊपर होता है। सवाल यह है कि साल दर साल कर्जा बढ़ना नहीं चाहिए, कम होना चाहिए। तो इस कंपनी का कर्जा भी कम हो रहा है, कंपनी अपने डेप्ट को रिड्यूस कर रही है। इसके अलावा कंपनी डिविडेंड भी देती है। जी, यह एक पेनी स्टॉक होने के बावजूद साल दर साल हर एक साल साल में एक बार डिविडेंड देती ही देती है। कोरोना आने के एक साल पहले तक कंपनी डिविडेंड दी है, पिछली बार कंपनी ने 2018 में डिविडेंड दिया था। अब यह कंपनी चूंकि पेनी स्टॉक है तो ज़्यादा डिविडेंड नहीं देती है, पैसे में ही डिविडेंड देती है, पाँच दस पैसा के आसपास एक share पर यह कंपनी डिविडेंड देती है। आप वो मत देखिए, आप ये देखिए कि पेनी स्टॉक होने के बावजूद यह कंपनी अपने share होल्डर को डिविडेंड दे रही है, वो भी हर साल, ये कम बात नहीं है। अगर आपको रिटर्न दिखाऊं इस कंपनी की तो आप एक माह में देखेंगे एक सौ इक्कीस परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है, छः माह में तीन सौ बिरासी परसेंट का रिटर्न दिया है तथा साल भर में ये आठ सौ चौदह परसेंट का रिटर्न दिया है। मार्केट जब थोड़ा सा इसका डाउन आ रहा था तब की बात नहीं करता, तब थोड़ा बहुत गिरावट आया होगा, लेकिन मैं ओवरऑल बता रहा हूँ आपको साल भर में आठ सौ चौदह परसेंट का रिटर्न इस कंपनी ने दिया है। इसका मतलब क्या है, कंपनी में पोटेंशियल है, कंपनी का मैनेजमेंट बेहतर है तब न दिया है। आप समझिए थोड़ा सा, जो लोग छः माह पर अपने पैसे को डबल ट्रिपल करके निकल गए होंगे उनको ये रिटर्न तो नहीं मिला होगा, लेकिन जो लोग छः माह और इसमें रुके होंगे वो आठ सौ चौदह परसेंट का रिटर्न लेकर निकले होंगे, अर्थात सौ रुपये लगाए होंगे तो नौ सौ रुपये लेकर निकले होंगे। इसलिए मैं कहता हूँ जब भी आप पैसा लगाइए तो लॉन्ग टर्म को नज़रिए से पैसा लगाइए। कंपनी के आर ओ ई और आर ओ सी दोनों पॉजिटिव में, यह एक प्लस पॉइंट है। Company A S M G S M list से बाहर है। दूसरी बात, कंपनी के जो बड़े बड़े फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनियां हैं जैसे Bajaj finance, S B I cards, इस कंपनी के कंपैरिजन में है, मतलब कंपनी का टक्कर अपने सेक्टर की दिग्गज कंपनियों से है। कंपनी का सपोर्ट लेवल है दो रुपया बीस पैसा। मान लीजिए अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी है, अगर इस कंपनी का share price डाउन आता है, तेज़ी ज़्यादा दिन तक नहीं बनी रह सकती और share price डाउन आता है तो आ सकता है दो रुपया बीस पैसा के आसपास, नहीं तो इससे भी नीचे अगर आएगा तो एक रुपया अस्सी पैसा के आसपास आएगा। एक रुपया अस्सी पैसा इस कंपनी का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उससे नीचे नहीं जाएगा। अब ध्यान से समझिए, काम की बात बताता हूँ। जो नए लोग हैं इस कंपनी में एंट्री लेना चाहते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा जब इस कंपनी का share price दो रुपया तीन रुपये के आसपास आएगा, तीन रुपये से भी नीचे आएगा तब माना जाएगा कि हाँ अब सही समय है इस कंपनी के share को बाई करने के लिए, वहाँ पर आप बाई कर लीजिएगा। और जो लोग पहले से इस कंपनी के share को खरीद कर बैठे हुए हैं उनके लिए वो क्या करेंगे समझिए, आप थोड़ा दिन और इंतजार कीजिए। अब तो कंपनी में तेज़ी आना शुरू हुआ है, आपके लिए अच्छे दिन अब आने वाले हैं, तो थोड़ा और इंतजार कीजिए और ज़्यादा लालच नहीं करना। आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाता है तो आप बेचकर निकल जाइए। आने वाले समय में कंपनी बूम करेगी, कंपनी में पोटेंशियल है, फंडामेंटल ठीक है। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि कंपनी आगे ग्रो करेगी। तो उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।